हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग। The political master में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम class 11 के राजनीतिक विज्ञान का चैप्टर नंबर 4 यानी विधानपालिका का पार्ट 2 करने वाले हैं। इससे पहले दोस्तों पार्ट 1 हमने कर लिया। अगर आप सभी ने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर दोस्तों आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों पार्ट 2 शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि टर्म 1 एग्जाम समाप्त हो चुके हैं और सेकंड टर्म यानी फाइनल जो टर्म हमारा एग्जाम है उसमें 2 महीने का जो समय शेष रह गया दोस्तों, और इन 2 महीने में हमें ज़्यादा सिलेबस कवर करना है, तो हमें अभी से ही और एक सटीक तैयारी करनी है। तो the political master दोस्तों आप सभी के लिए एक प्लेटफॉर्म लेकर आया है जिसमें हम सटीकता के साथ ना सिर्फ तैयारी करेंगे बल्कि उन सभी क्वेश्चनों को भी सॉल्व करेंगे जिस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हो और इस वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो जरूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हर बच्चों तक वीडियो पहुंच सके और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों। तो बात करते हैं दोस्तों आज के इस पहले टॉपिक का। जैसे दोस्तों आप सभी को पता है कि इस चैप्टर का जो टॉपिक है या जो चैप्टर उसका नाम है विधानपालिका यानी लेजिस्लेचर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों विधानपालिका क्या है। तो दोस्तों सरकार के 3 प्रमुख अंग होते हैं, राइट। एक होता है विधानपालिका, एक होती है कार्यपालिका और एक होती है न्यायपालिका। और विधानपालिका तीनों अंगों में से सबसे महत्वपूर्ण, जी हाँ, जो विधानपालिका है ये तीनों अंगों में से सबसे महत्वपूर्ण अंग है। और विधानपालिका का जो मुख्य कार्य क्या है, देश की परिस्थितियों के अनुसार आवश्यक कानूनों का निर्माण करना, और विधानपालिका कार्यपालिका पर नियंत्रण भी रखती है। ठीक है, तो कानूनों का निर्माण करने का काम किसका दोस्तों, विधानपालिका का है। कार्यपालिका अगर हम बात कर लें तो कार्यपालिका क्या करती है दोस्तों, कार्यपालिका दोस्तों है कानूनों को लागू करती है और न्यायपालिका क्या है, दंड प्रदान करती है। तो खैर ये हमारा चैप्टर विधानपालिका है, तो इस पर हम विधानपालिका पर ही फोकस करेंगे दोस्तों। तो विधानपालिका क्या है दोस्तों, सरकार के इन तीनों अंगों में सबसे सबसे महत्वपूर्ण अंग है और इसका मुख्य कार्य क्या है, देश की परिस्थितियों और आवश्यकता के अनुसार कानूनों का निर्माण करना और एक कार्यपालिका पर भी नियंत्रण रखती है। तो यह है विधानपालिका। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि <clears throat> जो हमारी विधानपालिका है उसे संसद भी कहा जाता है और हमारी जो भारतीय संसद है वो किन से मिलकर बनी है। तो जो भारतीय संसद है दोस्तों वह 3 चीज़ों से मिलकर बनी है या 3 महत्वपूर्ण तत्वों से मिलकर बनी है। वह है दोस्तों लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। जी हाँ, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। जैसे एग्जाम्पल के लिए दोस्तों जो भारतीय संविधान है उसके अनुच्छेद 79 के अनुसार, यहाँ भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 के अनुसार संघ के लिए एक संसद, क्या कहा गया है कि मैं आपको बताता हूँ क्या गया है यहाँ पर कि संघ के लिए क्या होगा दोस्तों, संघ के लिए एक संसद होगी। जी हाँ, संघ के लिए एक संसद होगी। ये अनुच्छेद 79 में कहा गया है। संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों, जिसे राज्यसभा और लोकसभा कहा जाता है, उसे मिलकर बनेगी। और जो राज्यसभा है दोस्तों वो क्या है? ऊपरी सदन है। क्या है दोस्तों? राज्यसभा उच्च सदन। क्या है दोस्तों? राज्यसभा जो उच्च सदन है, जी हाँ, और जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, जबकि लोकसभा अनुच्छेद 81 में ये निम्न सदन है जो जनता का प्रतिनिधित्व करती है। और जो ये राष्ट्रपति है ये संसद के सत्र को बुलाता है, यानी संसद के संयुक्त अधिवेशन की बुलाने का जिम्मा किसको? राष्ट्रपति को है। हालांकि राष्ट्रपति जो है दोस्तों संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं करता है। हम आगे चर्चा करेंगे कि राष्ट्रपति कैसे संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है। ये हमारा जो टॉपिक है दोस्तों अलग है, बट अभी आपको ये समझ लेना है कि जो भारतीय संसद है वो अनुच्छेद 79 के अनुसार राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनी है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है। जी हाँ, कि हमें संसद की जो आवश्यकता है वो क्यों है। तो दोस्तों जैसे आप सभी बताएं कि भारतीय जो संघवाद है, हम एक संघात्मक देश हैं और संघात्मक देश में संसद बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो सरकार के तीनों अंगों में से दोस्तों संसद एक महत्वपूर्ण अंग है। संसद जो है राज्य की इच्छा को कानून के रूप में निर्मित करती है। कार्यपालिका तथा न्यायपालिका अपने कार्यों के लिए विधानमंडल पर निर्भर करती हैं। एक देश संसद के बिना अपना कोई कार्य भी ठीक एवं पूर्ण ढंग से नहीं कर सकता, और क्योंकि जो भी कानून निर्माण है दोस्तों वो संसद के द्वारा ही किया जाता है। यानी आप कह सकते हैं जो संसद है वो जनता की इच्छाओं को कानून के रूप में एक प्रकार का दोस्तों जीवन प्रदान करती है। यानी जो हमारी आवश्यकताएं हैं उन सभी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए संसद ही नियमों का निर्माण करती है, जिससे जनता की जन कल्याणकारी जरूरतों को पूरा किया जा सके। यानी संसद दोस्तों एक प्रकार से दोस्तों हमारे देश और हमारे संसाधनों को परिपूर्ण करती है। चलिए अब हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है? तो दोस्तों हमें संसद की आवश्यकता क्यों है? तो सबसे पहला हमारे संसद की जरूरत क्यों होती है दोस्तों, वह है कानून निर्माण कार्य। क्या है? कानून निर्माण करने में। अब कानून निर्माण करने में कैसे दोस्तों लॉ मेकिंग फंक्शंस कैसे इसके हैं? जैसे दोस्तों संसद की आवश्यकता हमें इसलिए भी पड़ती है क्योंकि संसद ही देश के लिए कानून का निर्माण करती है और देश की परिस्थितियों को, जैसे देश में कोई परिस्थिति है दोस्तों, आपातकालीन परिस्थिति है, या नॉर्मल परिस्थिति है, तो इन देश की परिस्थितियों के अनुसार और नागरिकों की आवश्यकताओं के अनुसार ही कानूनों का निर्माण करती है। संसद आप कह सकते हैं एक प्रकार से तो जनता, यह जो जनता है, जनता की इच्छा का प्रतिनिधित्व करती है। कौन? संसद। जनता की इच्छा का क्या करती है? प्रतिनिधित्व करती है। और जनता की इच्छा संसद के कानूनों में ही प्रकट होती है। और आधुनिक लोकतंत्र की बात करें दोस्तों तो राज्यों में कानून का मुख्य स्रोत ही संसद होता है। तो ये कानून निर्माण करने के लिए हमें संसद की आवश्यकता होती है। दूसरा, कार्यपालिका पर नियंत्रण यानी कंट्रोल ओवर the executive. दोस्तों लोकतंत्र में क्या होता है, यहाँ मैं आपको बता दूं लोकतंत्र में क्या होता है। लोकतंत्र में अगर हम बात करें तो लोकतंत्र में संसद जो है कार्यपालिका पर क्या करती है? कार्यपालिका पर नियंत्रण, जी हाँ, नियंत्रण रखती है थोड़ा बहुत। संसदीय सरकार में कार्यपालिका अपने समस्त कार्यों के लिए संसद के प्रति क्या होती है? उत्तरदायी होती है। और मंत्रिमंडल के जो भी सदस्य होते हैं वो संसद के सदस्य होते हैं, राइट। और संसद के जो सदस्य होते हैं और मंत्रिमंडल तक तब तक अपने पद पर रह सकता है जब तक उसे संसद का विश्वास प्राप्त हो। और जैसे ही संसद अविश्वास प्रस्ताव पास होने की दशा में मंत्रिमंडल को त्यागपत्र देना पड़ता है। यानी जो मंत्रिमंडल है वो दोस्तों जो है विधानपालिका पर ही निर्भर करता है। तीसरा, हमें संसद की आवश्यकता क्यों होती है? थर्ड जो है वित्त पर नियंत्रण यानी कंट्रोल ओवर फाइनेंस, यानी वित्त पर नियंत्रण करने के लिए। वित्त पर कैसे नियंत्रण दोस्तों? जैसे एग्जाम्पल के लिए संसद जो है प्रतिवर्ष क्या करती है? बजट पास करती है। टैक्स लगाना, टैक्सों में संशोधन करना, करों को समाप्त करना संसद का ही कार्य होता है। और संसद के अगर हम बात करें दोस्तों, संसद जो है संसद का नियंत्रण होता है और कार्यपालिका जो है संसद की अनुमति के बिना एक पैसा भी खर्च नहीं कर सकती, इसलिए भी हमें संसद की आवश्यकता होती है। चौथा दोस्तों न्यायिक कार्य। चौथा क्या है? न्यायिक कार्य। न्यायिक कार्य की बात करें दोस्तों तो संसद को बहुत सारे न्यायिक कार्य भी करने पड़ते हैं। जैसे संसद जो है राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा हटा सकती है। जी हाँ, संसद ही जो है केवल राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा हटा सकती है। और इसके अलावा न्यायाधीश को भी संसद द्वारा हटाया, महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है संसद के माध्यम से ही। इसके बाद संविधान में संशोधन यानी अमेंडमेंट इन the constitution. तो सभी लोकतंत्र जो संविधान में संशोधन का अधिकार जो किसके पास है? संसद के पास है। और भारतीय संसद को यह अधिकार कैसे दिया गया? अनुच्छेद 368 के द्वारा। तो अनुच्छेद 368 में संशोधन की प्रक्रिया दी गई और संशोधन जो का अधिकार जो है संसद को दिया गया है।
ठीक है, कुछ देशों में जो है संविधान में संशोधन साधारण बहुमत से किया जा सकता है, जबकि कुछ देशों की अगर हम बात करें तो संशोधन करने के लिए विशेष विधि अपनाई जाती है। जबकि भारत में तीनों तरीके से संशोधन किया जा सकता है, जैसे साधारण बहुमत से, विशेष बहुमत से और विशेष प्रश्न में आधे से अधिक राज्यों की सहमति से। तो इसलिए भी हमें संविधान में संशोधन करने की आवश्यकता है, इसलिए भी हमें संसद की आवश्यकता है। छठा है दोस्तों चुनाव संबंधी कार्य। अब चुनाव संबंधी कार्य क्या है दोस्तों? संसद क्या है, चुनाव संबंधी भी कार्य करती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए बात करें दोस्तों, भारतवर्ष में राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, जी हाँ, राष्ट्रपति, जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है वो कौन करवाता है? संसद करवाता है। यानी संसद के दोनों सदनों के चुने हुए निर्वाचित हुए सदस्य जो है राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं और ये दोनों चुनाव संसद के दोनों सदन मिलकर, चाहे राष्ट्रपति का हो चाहे उपराष्ट्रपति का हो, ये दोनों चुनाव कौन करते हैं? संसद के दोनों सदन मिलकर करते हैं। ठीक इसी प्रकार दोस्तों संसद क्या करती है? विदेश नीति पर नियंत्रण भी करती है। क्या करती है? विदेश नीति पर नियंत्रण, यानी कंट्रोल ओवर फॉरेन पॉलिसी। हमारी विदेश नीति कैसी होनी चाहिए, ठीक है, और किस किस आधार पर होनी चाहिए, और मंत्रिमंडल को अपनी विदेश नीति भी संसद से पास करनी पड़ती है। और कोई गणतांत्रिक राज्यों में जो गणतंत्र राज्य होते हैं, गणतंत्रात्मक राज्य होते हैं, कोई भी युद्ध या संधि उस समय तक नहीं की जा सकती जब तक संसद की उस विषय में राय ना ले ली जाए। यानी अगर भारत को किसी देश से संधि करनी है या समझौता करना है तो बिना संसद की अनुमति से संभव नहीं हो पाएगा दोस्तों। आठवां है लोगों की शिकायतें दूर करना। अब शिकायतें दूर करने की बात करें दोस्तों तो कई बार जनता को कई बार शिकायतें होती है, कठिनाइयाँ होती हैं, समस्याएं होती हैं। उन सभी समस्याओं को हल करने के लिए संसद में जो है प्रश्न खड़े किए जाते हैं। प्रश्न जो मंत्री होते हैं संसद में प्रश्न पूछते हैं। ऐसे तो बहुत सारे कार्य हैं जो जिस वजह से दोस्तों हमें संसद की आवश्यकता होती है। तो ये हमें संसद की आवश्यकता होती है। क्लियर। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट टॉपिक वो है संसद का स्वरूप। जैसे हम बात करते हैं दोस्तों भारत की जो संसद है उसका स्वरूप कैसा है, तो भारतीय संसद का जो स्वरूप है दोस्तों, हमने कहा कि भाई भारतीय संविधान के अनुसार 79 के अनुसार संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों राज्यसभा लोकसभा से मिलकर बनेगी। यानी जो हमारा संसद का स्वरूप है क्या है दोस्तों, वह है द्विसदनीय। क्या है? द्विसदनीय। यहाँ ध्यान रखना, भारत के जो संसद का स्वरूप है वो द्विसदनीय है। एक बार बता देता हूँ आपको क्या है, तो वह है दोस्तों द्विसदनीय। तो हमारी संसद का जो स्वरूप है द्विसदनीय। द्विसदनीय मतलब एक सभा को हम लोकसभा कहते हैं, दूसरे को राज्यसभा कहते हैं। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों राज्यों में भी होता है। राज्य में क्या होता है? राज्य में होता है विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा और विधान परिषद। तो हालांकि सभी राज्यों में दोनों सदन नहीं पाए जाते हैं, कुछ राज्यों में जो है दोनों सदन पाए जाते हैं। तो वो मैं दोस्तों आपको जो हमारा जो नेक्स्ट पार्ट होगा इस वीडियो का उसमें हम कवर करेंगे कि कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पर विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं। बट अभी आपको जानना है कि जो भारतीय संसद का जो स्वरूप है वह द्विसदनीय है। एक को लोकसभा कहा जाता है, दूसरे को राज्यसभा कहा जाता है। क्लियर। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लोकसभा और राज्यसभा। ठीक, 79 के अनुसार लोकसभा पहले से हाउस ऑफ कॉमन कहा जाता था, राज्यसभा पहले से काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता था, अब इसे जनता का सदन कहा जाता है, आम सदन कहा जाता है, लोकप्रिय सदन कहा जाता है और निम्न सदन कहा जाता है। इसे राज्यों का सदन और उच्च सदन कहा जाता है। किसको? संसद को। ये दोस्तों अगस्त 1954 से स्थिति है लोकसभा और राज्यसभा वाली। ठीक है, पहले से हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता था एंड काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता था। अभी जो लोकसभा और राज्यसभा है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या है। जो लोकसभा क्या है दोस्तों, ये संसद का निम्न सदन होता है और लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? 5 वर्ष। यानी ये जो लोकसभा ये अस्थायी सदन है, इसका 5 वर्ष बाद दोस्तों विघटन हो जाता है, हर 5 वर्ष बाद इसका चुनाव होता है। लोकसभा के सदस्यों का निर्वाचन जनता के द्वारा किया जाता है, यानी ये जनता का सदन है। लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं जिनकी नियुक्ति लोकसभा के सदस्य करते हैं। लोकसभा का अध्यक्ष ही राष्ट्रपति द्वारा बुलाए गए संयुक्त सत्र की अध्यक्षता भी करता है। योग्यता क्या होती है? भारत के नागरिक हो, वह न्यूनतम आयु उसकी 25 वर्ष हो। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा भारतीय लोकतंत्र का ऊपरी सदन है। इसे राज्यों का प्रतिनिधित्व करने वाला सदन कहा जाता है और ये कभी विघटित नहीं होती, इसलिए इसे स्थायी सदन भी कहते हैं। यानी लोकसभा का कभी विघटन, राज्यसभा का कभी विघटन नहीं होता है और ये क्या एक स्थायी सदन है। हाँ, जो इसका जो लोक राज्यसभा जो कार्यकाल होता है, वो जो कार्यकाल जो अवधि होती है वो 6 साल की होती है। राज्यसभा संसद का अभिन्न अंग होता है। भारतीय संविधान में इसे अनुच्छेद 80 में वर्णित किया गया है। इसे उच्च सदन, विशेष सदन, स्थायी सदन के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम लोकसभा की संरचना की बात करें तो दोस्तों लोकसभा की संरचना अधिकतम कितने सदस्य होते हैं? 552। ठीक है, इसी प्रकार से राज्यसभा की जो संरचना अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? 250। और 250 में से अगर हम बात करें दोस्तों तो 250 में से 238 सदस्य क्या है? 250 में से 238 जो सदस्य हैं वो राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से लिए जाएंगे और इनमें दिल्ली और पुडुचेरी के भी सदस्य शामिल हैं, जबकि 12 सदस्यों को दोस्तों राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। ठीक है, राष्ट्रपति को 12 सदस्यों द्वारा मनोनीत किया जाता है। वर्तमान में कितने हैं? तो वर्तमान में राज्यसभा के जो सदस्यों की संख्या है वो 245 है दोस्तों। चुने हुए कितने हैं? यानी जो राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं, राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों को है 238 और 12 क्या है? 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत किए जाते हैं जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान में ख्याति प्राप्त होती है। ठीक है, अब जो 200 इसमें 28 राज्य हैं और 4 जो सदस्य कौन होते हैं? संघीय क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जबकि जो 12 जो है सदस्य जो है राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों लोकसभा में अधिकतम संख्या कितनी है? 550 हो सकती है। वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या कितनी है? 545। कितनी है? 545। कितनी है? 545 है।
इसके अधिकतम संख्या हमने बता दिया तो 552 हो सकती है, जिसमें से 545 वर्तमान इस संख्या है और जिनमें से 543 सदस्य जो है प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा चुने जाते हैं, जबकि दो सदस्यों का जो चुनाव राष्ट्रपति करता है एंग्लो इंडियन समुदायों से। यदि राष्ट्रपति लगता है कि भाई एंग्लो इंडियन के समुदाय का जो प्रतिनिधि लोकसभा में पूरा नहीं है, तब जाके वो एंग्लो इंडियन की नियुक्ति करता है। बट दोस्तों अब ये स्थिति है समाप्त हो जाएगी। 2024 के लोकसभा चुनाव में ऐसी स्थिति नहीं होगी, क्योंकि एंग्लो इंडियन की जो स्थिति लगातार कम हो रही है, यानी अब उनकी इतनी संख्या नहीं है कि अलग से राष्ट्रपति उनका निर्वाचन करे। क्लियर। अब सबसे बड़ा प्रश्न सवाल उठता है दोस्तों कि दो सदन क्यों है ना, तो दो सदन क्यों है? तो दो सदन क्यों के बाद हम हालांकि बाद में इस पर चर्चा करेंगे, पर फिर भी थोड़ा आपको बता देते हैं कि जो हमारी द्विसदनीय परंपरा है, तो द्विसदनीय परंपरा की वजह से भी जो है हमें दो सदन की आवश्यकता है। यानी अगर हम बात करें जो हमारा पूर्व केंद्रीय विधानमंडल था वो क्या था, द्विसदनीय था, और अतः भारतीय नेताओं को दूसरे सदन की उपयोगिता का अनुभव था। दूसरा सदन क्या है दोस्तों, दूसरा जो सदन है वो पहले सदन की निरंकुशता को रोकता है, यानी अगर जो पहला सदन निरंकुश बनने की कोशिश करता है तो दूसरा सदन उस पर प्रतिबंध लगाता है। ठीक है, और क्या बात है दोस्तों, दूसरा सदन क्या करता है, अविचारपूर्ण जल तथा जल्दी में पास किए कानूनों को रोकता है और बिलों को दोहराता है। दूसरा सदन पहले सदन की समय की बचत करता है और दूसरा सदन संघात्मक राज के लिए अनिवार्य, इसलिए भी हमें सदन के दोनों सदन बनाए, इसलिए हमें आवश्यकता थी। ठीक, अब इसी प्रकार दोस्तों संसद की शक्तियां और कार्य क्या हैं। संसद की शक्तियां और कार्य की अगर हम बात करें, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो संसद की शक्तियां और कार्य वही जो हमने इससे पहले चर्चा कर ली है, विधायी शक्तियां हैं, वित्तीय शक्तियां हैं, कार्यपालिका पर नियंत्रण है। ठीक है, विधायी शक्तियां क्या है तो संसद के मुख्य कार्य क्या है, कानून का निर्माण करना, और संसद कानून बनाने की शक्ति बड़ी व्यापक है। संघ सूची में दिए गए सभी विषय पर इसे कानून बनाने का अधिकार है। वित्तीय शक्तियाँ भी हैं, संसद राष्ट्र के धन पर नियंत्रण रखती है और वित्तीय वर्ष के आरंभ होने से पहले बजट संसद में पेश किया जाता है और संसद इस पर विचार विमर्श करती है। कार्यपालिका पर भी नियंत्रण करती है और राष्ट्र नीतियों को निर्धारित भी करना संसद का कार्य है। साथ ही साथ दोस्तों न्यायिक शक्तियाँ हैं, संवैधानिक शक्तियाँ हैं और निर्वाचन संबंधी अधिकार भी हैं। ठीक है, संवैधानिक शक्तियों की अगर हम संसद की बात करें दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है भारत में भारतीय संविधान को जो है, भारतीय संसद को संविधान में संशोधन करने का भी अधिकार प्राप्त है। संविधान के कुछ ऐसे अनुच्छेद होते हैं जिन्हें संसद बहुत आसानी से या बहुमत से संशोधन कर सकती है और कुछ अनुच्छेदों का संशोधन करने के लिए संशोधन प्रस्ताव दोनों सदनों में सदन के बहुमत तथा उपस्थित वोट दे रहे सदस्यों के 2/3 बहुमत के पास होना आवश्यक है। तो हमने बताया कि भाई जो संवैधानिक शक्तियाँ हैं उन्हें अनुच्छेद 368 के तहत 3 प्रकार के संशोधन का अधिकार प्रदान किया गया है संसद को। और संसद को भारतीय संविधान में जो संशोधन का अधिकार मिला हुआ है वो मिला था दोस्तों केशवानंद भारतीवाद से। यह केशवानंद भारतीवाद से ये इनको मिला था। तो ये भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। और भी इसमें हमें टॉपिक दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट और टॉपिक रह गए जिसकी चर्चा हम इसके नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर बच्चे तक वीडियो पहुंच सके और सभी बच्चे इस वीडियो को लाभ उठा सके। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।